अलो दोस्तों कैसे आप बहुत अश्य होंगे तिक माई साहल पृदी व्यादव हम पढ़ रहे हैं ट्रेन उसी को आगे बढ़ाते हो आज कि लावर सी स्टार्ट करते हैं तेकि आज का जो पहला कोशन है पहला कोशन को ध्यान पुर्वक पढ़ेंगे कोशन के कहता है वो कहता में कितना समय लेती है ट्रेने 70 सेकंड का समय लेती है और एक खंबे को समान गती से इसका मदब ट्रेन ए चल रही है तो ट्रेन ए के सामने कोन आ जाता है एक खंब आ जाता है और खंबे को पार करने में कितना समय लेती है 30 सेकंड का समय लेती है कोन ट्रेने तब कहता है ट् कि इतना आपको सवाल में दे रखा है तो आप से पूछा है इस तिर ट्रेंट B की लंबाई याद करिए तो बड़ा अच्छा सवाल है तो आप जानते हैं दूरी कितनी चली जाएगी ट्रेंट अपनी लंबाई चलेगी अपनी लंबाई चलेगे इस तिर गार की लंबाई जीरो है तो अब एक बावत आईगे तो दूरी बरावर के आएगा आप जानते हैं दूरी कितनी चली जाएगी ट्रेंट अपनी लंबाई चलेगी है सामने वाले की लंबाई चलेगी सामने वाली जीरो है इतनी लंबाई में ही घंबा पार हो और कितना समय लेगी समय सब्सक्राइब तो ढ impeous 7 अदर की सब्सक्राइब के नो बार, तो 9 meter per second यह चाल आ जाती है, train किसकी? एक ही चाल आ जाती है, आगे क्या कहेता है, देखिए सवाल के अंदर, जब train की चाल हमने निकाल ली, तो train भी चल रही होगी, कितनी चाल से? 9 meter per second, तो यहा भी दूरी निकाल लेंगे, तो कि दूरी के लिए क्या चाहिए? च समय चाहिए तो चाल भी आपके पास है और समय भी आपके पास है पार करने का यदि मैं आपसे कहता हूँ देगे चाल कितनी है नो और समय कितना है सतर सेकिंड आप कहेंगे कितनी दूरी है छैसो तीस मीटर की दूरी चली गई किसको पार करने में ट्रेन वी को तो पार करने का मतलब होता है खुद की लंबाई चली होगी और सामने वाले की लंबाई चली होगी तो खुद की लंबाई कितनी है 270 तो ट्रेन एकी लंबाई हम निकाल दे 270 तो बागी ट्रेन वीगी बचेगी नहीं बचेगी और जब हम इसमें से घटाएंगे 270 तो ट्रेन वीगी जो लंबाई बचेगी वो कितनी बचेगी 300-60 मीटर और यही आप से पूछा गया था तो यह ट्रेन कितनी लंबी है 360 मीटर लंबी बढ़ा अच्छा सवाल है कर सकते हैं चलते हैं नैस कोशन पर आप उसने का यदि एक ट्रक जो है तो ट्रक के बारे में कहा गया है क्या कहा गया है कि 550 मीटर दूरी चलता है वो कितने मिट में एक मिनेट में चलता है लेकिन आगे ट्रेन के बारे में कहा गया, किसके बारे में, ट्रेन के बारे में कहा गया, तो ट्रेन के बारे में क्या कहा गया, ये 33 किलोमेटर, कितने किलोमेटर, 33 किलोमेटर दूरी चलती है, कितने में, 45 मिनिट में चल पाती है, तो ये भी क्या है, चाल है और ये भी क्या ह में मैं आप से यहां पर ही मीटर बना लिजेगा हूं घुछ यहां कितना था text और एक मिनट जाएगा और मिटर से मिटर कड़ जाएगा तो आसाभाल है आप बढ़ाएंगा जीरो से 1-0 काट देंगे आप 5 से काट ग्यारव 50 15 और 11 इस होता है अब मैं आपसे कहूं बेखेगा तीन जमसे कार्ट जीए कितने रहत जाएगा पन्दरह और पांस से कट जहें पांस थिया 15 होता है और यहां पर कचेगा इयका कितना 20 बचेगा इधर बचता है बादे lav ए और इधर बचता है बाल के इधर कितना अनुपाद पता है तो किस के चल नौफाद वहीं कमाठे ट्रेन और ट्रक की चल अनुपास तो पहले ही दिया लेंकिए किसका पूचा रहें पहले पूचा है जिए सब up कर द्यान की छाल कितनी है तो पुbla कीरी के एसास हमारा जाएगा तो प्रेई अनुपात है दो आपका आन्शर ध्यान रखेगा यहां पर तो आपका अन्द ओगा 24 उनपार 3 होगा लिए आगे कहा है देखिए एक प्रेन 1 सेकिन में 15 सेकिन में पार कर जाती है लेकिन 100 मीटर लंबे पुल को पार करने में 100 मीटर लंबे पुल को पार करने में तो कितने मीटर लंबा है सब्सक्राइब करेंगे तो यहां कितना आएगा इन दोनों का अंतर मतलब बड़े में छोटा और इन दोनों का अंतर बरावर होता है यहां दो आएगा और उपर कितना आएगा आप कहेंगे 300 अगा और दोस peng थे लंपाई कुछा तो आप अप कहेंगे दोरी और बटे चाल तो यहां तो निकल पाेगे आप थी दोरी क्या होती है खुद को पार करना सामने वालों को पार करना तो खुद तो कितना है देड़ सो है और सामने वाला जीरो है तो देड़ सो उपर रखिएगा और कितने समय में तो आप किंगे पंदर कितने में पंदर सेकिंड में तो पंदर समय से भाग करेंगे तो यह कितना जाएगा दस मीट पर सेकिने तो आपको 4 अंहुत करने की ज़रूँ नहीं है तो आंतर को कितना आएग है दस मीटर पर सेकिन चलते हैं आगले नाश कोशन केहता है वो कहता है CARE ट्रेन को दूसरी ट्रेन में यात्रा कर रहे एक व्यक्ति को पार करने में 10 सेगिंड का समय लगता है। का समय लगता है कितने सेगिंद का 10 सेकिंद का आद गयता यदि दोनों ट्रेने एक जिसा में चल रही हो तो लिए बीज से Um सोक जária जबी पहली ट्रेन की लंबाई कितनी है दो सो मिट तो इहां भी कितने मिटर होगी 200 or यहां भी कितने मिटर होगी 200 मिटर अब बदाइएगा चाल सी तो चल रहे हुगी कोई नकोई से इसके अंदर भी जाल है इसके अंदर है मगर यह train को पार नहीं कर रहें व्यक्ति को पार करें तो व्यक्ति की लंबाई तो कितनी हो जाएगी जीडो तो जीरो प्लस दोसो कितनी हो जाएगी 200 मेटर दूरी होगी अब अब अटे कितना समय लगे है 10 सेकंड जीरो से जीरो काट जेंगे तो आप कहेंगे एक स्ट पलस बाई बरावर कितना जी आएगा 20 मीटर पर सेकंड आएगा दियाँ दीचेंगे उसका मदव दोनों की चाल का, यो कितना होना चीए 20 meter per second होना चाहिए, मगर same direction में चाले घट जाती ही, तो x minus y बरावर, दूरी यहाँ पर भी कितनी आईगी, 200, अज समय यहाँ कितना होगा, 00 काटेंगे, 200 इसे काट जाए, 10 जाएगा, x minus y कमान कितना जाएगा, 10 meter per second जाएगा, तो हमारे पास दोनों चाल है, अब दोनों चाल है, दोनों के योग भी दे रखा, दोनों का अंतर भी दे रखा, दोनों को हम जोड़ ले, जब जोड़ेंगे, तो y से y कट जाएगा, तो यहाँ कितना आएगा, 2x, और यहाँ value आजाएगी, आपकी 30 meter per second, जब हम इससे भाग करेंगे, तो x का मान कितना आएगा, 15 meter per second, तो आप बदाएगे, यही तो आप से पूछा था, कि x, x कोन सी चाल थी, पहली देल गाड़ी थी, तो आप बदाएगे, x को हम 15, 15 meter per second लिखेंगे, और 15 meter per second को हम लिखते हैं, 54 km प्रती घंटा, तो यही हम इसे km प्रती घंटा बना लेंगे, और यही आप से पूछा गया था, तो आप से पूछा गया गया है, पहली ट्रेन की चाल ग्याद करिए, तो पहली ट्रेन की चाल है, 54 km प्रती घंटा, आगे बलते हैं next question पर, के कहता है ध्यान से करेंगे 100 मिटर लंबी एक ट्रेन 50 किलोमेटर प्रती घंटा की चाल से चलते हुए एक बिप्रीद दिसा में कितने मिटर लंबी ट्रेन को पार करने में कितना समय लेती है चाल से 6 सेकंड तो अब एक बाव बताओ दोनों के अंदर चाल है तो सापेक चाल बनेगी क्या कि इसके अंदर भी क्या है चाल तो आप बताओ दूरी बरावर देखेगा पहला दूरी निकाल लीजेगा दूरी कितनी हो जाएगी आप कहेंगे खुद को पार करना सामने वाले को पार करना है चाहीं डिरेक्सिन कोई सी भी हो दूरी तो जूरती जूरती है तो मैं आपसे कहा हूं तो हिएंगे 1200 मिटर आजाएगा अब कितना समय लगा है तो समय भी आपको दे राख है छे चाल आशे सेकंड आप जानते हैं दूरी प्रति घंठा बनाने में क्या करेंगे, यहां किससे? लुद से अर्गुणा किससे करेंगे? अठारे से, तो फांस से भाग करेंए, तो घुतन आएगा 22, आइस से जम भाग करेंगे तो यहां कीतना आएगा 6, 132 किलोमेटर अर्धि घंठा चाल आ चुकिया है, दोनो की चाल अब जब दोनों की चाल आ चुकी है, मगर आपको एक चाल दे रखी है, एक चाल कितनी है, पचास है, अब ये डारेक्शन कौन सी है, विपरीद इसा में, तो आप किंगे पहली चाल प्लस दूसरी की चाल, परावर कितनी होनी चाहिए, एक सो बतिस होने चाहिए, इसको इधन लेके जाएंगे, तो आप कहेंगे सेकिंड चाल कितनी हो जाएगी, तो आप घटाएंगे देखेगा, यहां कितना आ जाएगा, एक सो बतिस माइनस के पचाथ, तो आप घटाएंगे हैं, दो ही आएगा, और यहां कितना आ जाएगा आपका 8 है जाएगा इसका मतलब दूसरी ट्रेन की चाल कितनी होगी 82 km पर दी घंटा हो जाएगी यही इस का आंसर हो जाएगा चलते है नैस कोशन पर आगा बढ़ते हैं वो कहता है दो ट्रेन पी और गी एक दूसरे की और इसका मतलब गया है एक 10 km पर दी घंटे की चालते हैं तो जब मिलते हैं तब ट्रेन पहली ट्रेन दूसरी ट्रेन से कितना दूरी जादा चल चुकी है 100 km दूरी जादा चल चुकी है तो पी और क्यू के बीच की दूरी गयाद करिए इसका मतलब यह दोनों की बीच की दूरी गयाद करनी बड़ा स चलेगी स्भेडिसारों की दूरी चाली चली होगी और दोनों की कली कांतरा रखा है मिलने सो किलोमेटरी की मिलने पर शब्स 1973 घंटमें तो एक ती का मतलब कितना हैगा दस घंटे इसका मतलब मिलने का मिलने का जो टाइम है वो कितने घंटे है दस घंटे है तो दस घंटे में पहली वाली ट्रेन ने कितना चला होगा और दूसरी ट्रेन ने कितना चला होगा तो आप बदाएगा तुमसे पूछा है P और Q के बीच की दूरी निकाल लीज़ीगा था निकाल लिज़एगा और भी 10 घंटे चला में कितना जाएगा 900 फी P से Q के बीच की दूरी कितनी है तो आप कहेंगे 900 km की दूरी है और यही आपका अंसर हो जाएगा चलते नैस कोशन पर आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोशिन के कहता है, एक ट्रेन एक्स को, एक ट्रेन एक्स को दो सहरों के बीच, दो दो सहरों के बीच है, कितनी दूरी है, एक सू बैयानमे किलोमेटर की दूरी, टैकर नीम है, ट्रेन बाई से, इसका मतल़ ट्रेन कौन सी थी, एक्स थी, अब कहता है ट्रेन जो है बा किでは 22-00 roves 2,95 की कि işセ demora to train x को इसgame vr train x जतने समय में यह दूरी चलती है उससे कितने घंटे 2 घंटे कम समय लगता है कि अभ पावक के अपर पूशते है और drugger mo olvinação को अंथर कि उसले अंतर कितना है 16 km 15 जंन्टा इनकी बीच का अंतर है तो अब आपसे पूछता है तो तेज तेन को यातरा करने में कितना समय लगए बड़ा अच्छा सवाल है इस तरह के सवाल कई सारे आ चुके हैं ध्यान से करिएगा तो मैं आपसे कहूं देगे दोनों ट्रेनों के लिए बरावर गया है दूरी बरावर है और जब दूरी बरावर हो जाती है दोनों की चाल एक्स गुणा बाई और एक्स माइनस के बाई है तमय का अंतर है तो नीचे माइनस का आएगा और कितने समय के लिए वो यहां जाएगा तो बताए दूरी कितनी है एकस्तो बैयान में और चाल हमें नहीं पता है X और Y है मगर दोनो चाल का अंतर बता है कितना है 16 है और टाइम कितने गंटे 2 गंटे 2 से भाग करेंगे 8 है तो यहां देखेगा एकस्तो बैयान में गुणा 8 है और बरावर X गुणा Y हम जानते हैं यहे दोनो चाल का गंटर बता है और दोनो चाल का अंतर कितना है 16 है यदि मैं इस से भाग करूं यहां 6 से यहां छै से भाग करूं तो 6 से गुणा करूं तो कोई आपक्ट developed Laser अब जहें भाग करूंगे यहां पर देख इतना भून था लगाना ही बढ़एगा पहला कितना है बढ़ यह पादी में लगाना ही पदगों बत्तिस और्टालीस उत्तालीस ही गुणा उतनी होगी जितनी पहले थि पहले हेटि जिए बरेंके किसे बढ़़वर होगी उतनी गइखार है दोने में तो 48 के साथ से हमें दूरी जानी एक सो बयान में और बटे अरफ तालिस यह दूरी है और यह चाल है और जब हम इससे चलेंगे तो आप बताएंगे कितने घंटे लगेंगे चार घंटे का समय लगेगा और यह यह आपका अंसर हो जाएगा चलते हैं हम नैस कोशन पर बढ़ते हैं तो नैस कोशन क्या कहता है नैस कोशन कहता है 45 किलोमेटर प्रति घंटे की चाल से चलने वाली एक ट्रेन 100 मिटर लंबे प्लेट फार्म को 60 सेकिंड में पार कर लेती है और एक ट्रेन को बिजली के खंबे को पार करने में कितना समय लगेगा तो एक ट्रेन है जिसकी चाल क्या है 45 किलोमेटर प्रति घंटा है और देखेगा एक प्लेट फार्म जो कितने मिटर का है 100 मिटर का प्लेट फार्म है उसको पार करने में कितना समय लगता है 60 सेकिंड क समय लगता है लेकिन यही ट्रेन जो पीशे ट्रेन आ रही है उसी ट्रेन को एक खंबे को पार करने में कितना समय लगेगा यह आप से पूछा है तो वही ट्रेन ने तो चाल भी सेम होगी बस आपको यहां ही आंसर लिख देना है यह आप थोड़ा से सवाल को ध्यान से कर लें अब मुझे बतागे ट्रेन के अंदर चाल है और कितने सेकिंड चलना पड़ा 60 सेकिंड तो 60 सेकिंड चला दीजेगा तो दूरी कितनी होगी तो दूरी बरावर होता है चाल गुणा समय मर यहां दूरी देगेगा काय मैं किलोमेटर में तो 18 अर गुणा 5 तो मैं आप से होता है उपर जो आएगी 25 बटे दो मीटर पर सेकिंड चाल हो जाएगी तो दूरी बरावर होता है चाल गुणा समय तो चाल कितनी है 25 बटे दो अट समय कितना है 60 सेकिंड तो इससे हम इसको भाग करेंगे तो कितना है 30 और 25 तिया 50 इसका मतलब ट्रेन ने प्लेट फार्म क कीतने मेटर कंदा 100 मेटर का था कि यह टोटल कितना होना चाहिए. 650 मेटर होनई चाहिए घंडिकी लंबास होगी और 100 मेटर लंबा प्लेट फार्म हो गा त scorम ही तो टोटल कितनी हम यह 550 म अगये तो ट्रेन कितनी मेटर की है 600 मीटर की तब एक बावत आईए तब ट्रेन किसकी छोड़ी दूरी को पार करती तो जीरो माल के चलती है तो यहां दूरी कितनी होगी 650 अब कितनी चाल से चाल वही है तो चाल आपकी देखे इसकी चाल आपने निकाली थी 25 बटे दो तो दो पर चला जाएगा अब मैं इससे भाग करता देखेगा पांस से भाग करते हैं तो पांच यह कितना आएगा बामन सेकिंड का समय लगेगा और यही आपका आंसर हो जाता है जलते हैं नेस्ट कोशन के कहता है 140 मिटर लंबी एक रेल गाड़ी 60 किलोम्टर पर दिखंटागी चाल से चल रही है इसका मतलब कितने मिटर ल रही है 140 मिटर लंबी रेल गाड़ी है और कितने चाल से चल रही है 60 किलोमेटर पर दिखंटा की चाल से चल रही है एक बिजली के खंप देखेए एक बिल्ली उसी दिशा में रेल गाड़ी के समानतर इसका मतलब उसी दिशा में तो एक बिल्ली है और उसके अंदर भी चाल कितनी है 18 km गंटा, गंटा कि दो डड रही है, तो बिल्ली को पर करने में यह train कितना समय लेगी, तो आप से क्या पूझा है? तो आप जानते हैं, जब train छोड़ी लेंद को पर कर ती선, तो बिल्ली उसकी साभ से कितने मीटर की होगी? जीरो मिटर के होगी, अब Direction same है, चाल त। दो है, तो जब dो चाल एक साथ आएंगी, तो बनेगी 7 पेक चाल बनेगी, क्या बनेगी, 7 पेक चाल तो जब 8 अएगी तो दोनों घटाएंगे, तो घटाना है मेट Tinka त आप कहेंगे 2, और यहां unto 2, तो दोनों की साफिक चाल कितनी आ चुकी है 42 आ चुकी है इसे जब हम मीटर पर सेकिंड बनाएंगे तो यहां 18 अर्गुणा कितने हो जाएगा पांच हो जाएगा 6 से काट यह 6-3-18 और यहां 7-5-35 बटे 3 मीटर पर सेकिंड यह क्या चुकी है चाल आ चुकी है अब चाल है दूरी है तो दूरी कितनी है आपके पास क्योंकि दूरी का मतलब होता है खुद को पार करना और सामने वालों को पार करना तो सामने वालों तो बिल्ली है तो छोटी है तो जूरो मान लेगी तो दूरी कितनी हो जाएगी एक सो चालिस और आपके पास क्या है चाल है और दूरी और चाल का रेश्यो किस के बरावर होता है समय के बरावर होता है तो पताए नीचे क्या जाएगी चाल तो 35 बटे उपर तीन चला जाएगा तब मैं आपसे कहूं कितनी बढ़ जाएगा चार बार चार तीया 12 इसका है जार कि Caleb Coch scientist कितने मिटर लंभी रेल गारी है एक सो असी मीटर लंभी रेल गारी है एक दखेगा भी फार करने में कितना समय लेती है कि 9 सेगंड का समय लेती है तो आप बदाएए जब ट्रेन के सामने कोई छोड़ी कितनी हैं और समय कितना है 9 से भाग करेंगे तो कितना आएगा 20 मीटर पर सेकिंड आप से 4 किलोमेटर पुछिए इसका रिश्यो 5 होता है कनवर्ट किसे में करना है बड़े में तो बड़े का रिश्यो क्या होगा 18 का बदगी कितनी बाढ़ जाए चार 18 चोग 72 इसका मतब यह चार जो किलोमेटर पृति घंटा बनेगी वह कितनी बनेगी बाढ़ जाएगी और यही आपका आंसर हो जाएगा चलते नेस कोशन पर बढ़ते आगे नेस कोशन के कहता है उसने कहा 130 मीटर और 110 मीटर लंबी दो रेल गाड़ियां एक दिसा में चल रही है तो दो रेल गाड़ियां है 130 मीटर लंबी और दूसरी रेल गाड़ी है 110 मीटर लंबी है एक दिसा में चल रही है अब तेज चलने वाली रेल गाड़ी दूसरी रेल ग विप्रीद दिसा में जाएं, तो जब वह विप्रीद दिसा में जाएं, दोनों की दोनों रेलगाड़ें कहां जाएं, विप्रीद दिसा में जाएं, एक दूसरे को पार करने में तीन सेगेंड का समय लेती हैं, कितने सेगेंड का समय लेती हैं, तो चाल के बीच का अंतर बत तो चाल बरावर होता है दूरी बटे समय तो दूरी कितनी होगी? 130 और यहां कितना होगा? 110 तो दूरी कितनी हो जाएगी? दोनों को जोड लेंगे तो कितना है? 240 और समय कितना दे रखा है? 60 0 से 0 काटेंगे 4 से देगे जब 6 से 24 करटेंगे तो x-y जो आएगा, वो कितना हैगा? 4 मीटर पर से दे रखा है तो आप से चाल नहीं पुची है? दोनों की चाल का अंतर पूचा है, प्रैके आपसे पुचा है तो अनों रेलगाड़ी की चाल का अंतर आगे करने जरूत नहीं है यहां से आप का अंतर हो गति का नुपाद दिये तो चाल का नुपाद कितना है चार पांच और यहां तीन है अब कहता है उनकी ओस्जाट दे रुखी तो हम यह थोड़ी दियर के लिए माल ले लेना यह चार चाल है चार किलोमेटर प्रिटी घंटा और ये चाल है कितनी पांच किलोमेटर प्रिटी घंटा और ये चाल है आपकी तीन किलोमेटर प्रिटी घंटा तो यदि मैं आपसे कहूं अब एक बावत आए इसने दूरी ये घंटे में चार चली इसने पांच चली और इसने तीन चली तो यहां 4 है, यहां 5 है और यहां 3 हों, अब बताएं टोटल कितना आएगा, 3 है, आपके हिसाब से कितना आएगा 12, अर 12 वटे 3 है तो 4 आपके हिसाब से अबरेज आएगी, मगर सवाल में कितनी दे रखी है, असी दे रखी है, और जब हम इस सा काइटेंगे, तो एक की मेल्यू क प्रती घंटा पहले वाले की चाल आजाएगी, रियल वाली, और इसकी कितनी जाएगी, 100 किलोमेटर प्रती घंटा दूसरे की चाल आजाएगी, और तीसरे वाली की चाल आएगी, वो कितनी आएगी, 60 किलोमेटर प्रती घंटा आजाएगी, तो आप मुझे बताएगे, ती और बस की चाल कितनी है तो आपने निकाल लिए 60 है अब दोनों की एवरेज निकाल लिए तो यहां दूरी कितनी चली क्योंकि उसद क्या होता है टोटल डिस्टेंस अपन टोटल टाइम तो दोनों को जोड़िये विटा दूरी कितनी है हमारे इसाफ से 80 प्लस 60 हर बटे दो ग चलते नेस्ट कोशन पर एक ट्रेन स्टेशन पर स्टोप सहीटे का मतलब क्या है एक ठेन है हर स्टोफ परर रुखती है तो उसकी चाल जो आती है कितनी आती है 36 km प्रिति घंटा यदि बहें 9 इस्टोप जाए बिना रुके जाए तो उसकी चाल आती है 48 km प्रिति घंटा तो आप बताएगे जो चाल उसकी ओरिजिनल थी बिना रुके जो रुकेगी तो समय बढ़ाएगी तो बिना रुके की चाल को हम S1 मानेंगे आईसे क्या मान लेंग अपोन S1 तो आप बताएगे उपर कितनी चाल है S1 कितनी है 48 और यहां सद्पिस्ट दोनों गंतर कितना आएगा बारा नीचे चाल कितनी थी 48 थी तो आप कहेंगे बारे चौक और तालिस होगा मर यह जो आपका आएगा समय काई माया घंटे में मैं आप से क्या पूछा कि आपका आंसर क्या पूछा है मिनेट में पूछा है तो बताएगे इससे जब आप मिनेट बनाएंगे घंटे में कितने में होते हैं 60 और 60 को चार से बाग करेंगे आपका आंसर कितना जाएगा 15 में आ जाएगा और यह आपका आंसर हो जाएगा चलते है नैस कोशन पर नै अब दूसरी रेलगाडी कौनसी है 48 है समान दिशा में चल रही है तीब्र गती देखे टीब्र गती से चलने वाली रेलगाडी धीमी गती वाली रेलगाडी में बैठे पूरुष को पार करने में 36 सेगंड का समय तो आप ऐसा कर लिजेगा क्योंकि तेज चलने वाली पीछे स कर आएगी तब ही तो पार होगी कुए इसका इस इसे संयर में कि इसके पार कुछा पार करेगी तो ट्रेन के हिसाब से आदमी के दूरी कितनी होती है जीरो होती है तब अधाई पहले वनेगी साप एक चाल तो कि दोनों के अंदर गया है चाल है अच सेम डारेक्षिन में चाल है घट जाती है तो जब घटाएंगे तो आप अधाई कितना है का 12 किलोमीटर पिर पर सेकंड की चालाजी, मगर पार करने में कितना समय लिए, 33 सेकंड, तो 33 सेकंड में कितना दूरी चलेंगे, दिखेगा, कितना दूरी चलेंगे, वो दूरी निकाली, तो दूरी बरावर क्या होता है, चाल गुड़ा समय, तो चाल ये रही, 10 बटे 3, और समय कितना है, 33, तो यह सारी लंबाई किस की हो जाएगी, त्रेन की हो जाएगी जिसने पार किया है, इसका मतलब जो ट्रेन पार करती है आदमी को, वह कितनी लंबी होनी चाहिए, 110 मीटर लंबी होनी चाहिए, और कौन सी यह है, तेज है, तेज वाली ने तो पार किया होगा, तो आगे बढ़ते 9 सेकंड का समय लेती है लेकिन उसी के सामने एक प्लेट फार्म आ जाता है तो उसी को पार करने में 39 सेकंड का समय लेती है तब बताएए ट्रेन नहीं बदली है ट्रेन दोनों के लिए समान थी जब खंबा पार हो रहा था और प्लेट फार्म पार हो रहा था तब एक बाव बताईए, खंबे की लंबाई तो इसके सामने 0 है या नहीं है, तब मैं आपसे कहूँ, इसको जब पार किया था, इसको जो पार किया था, इसमें किसकी दूरी होगी, इसमें दूरी होगी, रेल की लंबाई, लंबाई, और प्लस, प्लस होगी, प्लेट फार्म की लंबाई तब जाकर time लगेगा यहां से आतक का 39 सेकंड का तो यदी मैं आपसे कहूं कि जब train की लंबाई किसा काम करती ही जब देखेगा दूडी का काम करती है जब छोटी बस्तु को पार करती है तो इसका मतलब हम यह कह सकते हैn जब इसको पार करने में जो दूरी चली होगी, वही ट्रेन की लंबाई होगी, रेल की क्या होगी, रेल की क्या होगी यहाँ पर, लंबाई होगी, अब मैं आप से कहूं, रेल की लंबाई, दूरी का काम करियार कितना सेकिंड समय लिया था इसको पार करने में, 9 सेकिंड का, प्लेट फार्म की लंबाई को पार करने में लगा होगा, तो हम 20 सेकंड चला दें ट्रेन को, तो प्लेट फार्म की लंबाई को घटा दिया, और ट्रेन की लंबाई का समय कितना था, 9 सेकंड को घटा दिया, तो बाकी प्लेट फार्म की लंबाई का समय निकल जाएगा, निकल तो मैं आप से कहूं चाल वरावर तो चाल कितनी थी? 67.5 km प्रती घंटा इसको कितना चला दिया जाए 20 सेकंड तो 20 सेकंड की क्या जाएगी ये दूरी और ये दूरी केवल किस की होगी? प्लेट फार्म को पार करने की दूरी होगी प्लेट फार्म को पार करने अब मुझे बदाना यहाँ पर देखेगा इसमें देखेगा ये किलोमेटर है तो यहाँ ठारा और मीटर पर सेकंड बनाने के लिए पांच मर कितनी सेकंड चलाना पड़ेगा? 20 तो 20 से कुना करने पड़ेगी अब इसको सुल्फ कर लिजेगा अट जो यह आएगा ना बुक किस की लंबाई आएगी केवल प्लेट फार्म की लंबाई आएगी अब देखेगा पॉइंट अटाएंगे नीचे एक जीरुआ जाएगा पांस दूनी कितना होता है? 10 होता है पांस से यह 10 कट गया इस दो से हमने इसको काटा है तो कितनी बार केटा? 10 बार अब मुझे बताओ इस 9 से काट जीजेगा 9 दोनी 18 और 9 सत्य कितना होता है? 63 होता है तो जब 9 से काटेंगे तो 9 सत्य कितना होता है? 63 होता है अब 9 पंजे कितना होगा? 45 होगा अब 2 से इसा काट जिए का यहां 5 आएगा अब 75 की गुणा 5 करेंगे तो कितनी दूरी आएगी 55, 25, 35, 37, कितने मेटर की दूरी आएगी तो 375 मेटर की दूरी चली गई है फ्लेट फार्म को पार करने में केवल ट्रेन के द्वारा तो हमने काट ट्रेन की लंबाई हमने काट घटाई है तब जाकर 20 सेकिन बचा था तो सवाल इंपोटेंट है एग्जाम के इसाफ से करने में बड़ा अच्छा होगा कर सकते हैं चली है अगले कोश्युन पर बढ़ते हैं उसने का दो सौ मीटर लंबी रेल गाड़ी के दो सो मीटर लंबी एक रेल गाड़ी चालिसं क्लमेट प्रेट घंटे की चाल से चल रही है तो इसका मतलग इसके पाज कौन घड़ा एक व्यक्ति घड़ा है उसको पार करने में कित तो सिंबल का कोशन है, जब ट्रेन किसी छोटी चीज को पार करती तो इसकी लंबाई के आमान के चलती है, जीरो चलती है, अब बताएगे दूरी कितनी हो जाएगी, तो खुद को पार करना, खुद को ने 200 प्लस जीरो, तो यह कितना आगा 200 मीटर, अब यह जो चाल दे रखी सो बटे 9 मीटर पर सेकिंड, अब समय निकालना है, तो समय बरावर क्या होता है, दूरी बटे चाल, तो दूरी तो 200 है, अब बटे चाल क्या है, सो बटे 9, 9 उपर पोच जाएगा, दो 0, 2 0 काटे के तो कितना समय लगेगा, 18 सेकिंड का समय लगेगा, और यही आपका अंसर हो जाएगा, चलते हैं, नेस्ट कोशन पर आगे, तो नेस्ट कोशन के कहता है, दो ट्रेन, 150 मीटर और 200 मीटर लंबी एक दूसरे को पार करने में, इसका मदलब क्या है, कितने मीटर लंबी थी, 150 मीटर, और दूसरी कितनी है, 200 मीटर, एक दूसरे की और, एक दूसरी की और किलोवीटर पर और हैं तो एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेंगे तो तो बताएं कि दो चाल है isseur साप एक चाल बन जाएगी तो dodnों को जोड़ेंगे तो वहां बनेगी साप एक चाल तो साप एक चाल यहां कितनी हो जाएगी तो अब बताएगे यहां 6 आएगा 12 आएगा 126 किलोमेटर पर दी घंटा अब इसाइट 13 जबा करिए और गुणा 5 मीटर पर सेकिन बनाने के लिए तो आप जानते हैं 7 बार 7 पर यह 35 होता है तो 35 मीटर पर सेकिन यह चाल आईए दोनों की चाल आईए तो दोनों चलेंगे क्या दूरी चलेंगे तो दूरी बताएगे कितनी है खुद को पार करना और सामने वाले को पार करना तो खुद क्या है 1500 और सामने वाला है 200 तो टोटल दूरी कितनी होगी 350 मीटर होगी अब देखें समय निगालना है तो समय कैसा निगलता है तो समय निगलता है टोटल दूरी upon टोटल टाइम अब भाग करिए कितना हैगा 10 सेकिंड का समय लगेगा एक दूसरे को पार करने मार यही इसका अंसर हो जाएगा चलते है तो चाल कितनी है 20 किलोमेटर पर दिगंटर की चाल से चल रही है एक टेलीफोन घंबे को पार करने में कितना समय लेगी समय पूछा है तो आप जानते ट्रेन के सामने कोई छोड़ी लेंद आती उसको 0 माल लेती अब मैं आप से कहूँ चाल है किलो मीटर पर दिखंट है दूरी मीटर में तो 18 अरगुणा 5 कर लिजेगा क्यों क्योंकि चाल आपकी मीटर पर सेगन बन जाएगी तो 2 से भाकरी उपर 10 आएगा और नीचे के आएगा 9 आएगा इन दोनों से चाल जो बनी है 50 बटे 9 मीटर पर सेगन जब ये चाल कनवर्ट कर लिए तो सवाल में कुछ रहता नहीं है तो आप जानते है समय बरावर क्या होता है तो समय बरावर होता है दूरी बटे दूरी कितनी है और बटे चाल कितनी है 50 बटे 9 नो उपर पोच जाएगा तो आप से कहुं दो बार जाएगा 9 नो नहीं 18 तो समय कितना सेकंड लगेगा 18 सेकंड लगेगा एक दूरी देगेगा किस को पार करने में खंबे को पार करने में चलते हैं नेस कोशिन पर बढ़ते हैं आगे तो नेस कोशिन के गहता है लखनाओ से सताब्दी एक्सेस बरांसी से लखनाओ सताब्दी एक्सेस बरांसी से तीन वजे तो देखेगा कौन सी ट्रेन है? ट्रेन है लखनाओ सताब्दी एक्सेस बरांसी से कितने वजे? साड़े तीन बजे सामके उसी दिन बहल लगनाओ पोशने में कितना समय लेती है आठ बज़ कर तीज मिट पर सामके यह राद के कहते है तब मैं आप से कहूं कितनी चाल दे रखी है राज से भर की एक सुचालिस क्लोमेटर दूरी दे रखी है आप एक बावत आईए एक सुचालिस क्लोमेटर पर दी घंटा की चाल से बाराणसी से लगनाओ की ले ट्रेन चलती है और कितने घंटे में पोश जाती है तो आप बताएट टाइम घटा लीजेगा तीन साड़े तीन बज़े चली तीन साड़े आठ बज़े पोश की यह तो कितना घंटे आएगा पांच घंटे तो आप मुझे बताएगे दूरी निकाल ली है तो दूरी कैसे निकलती है जिसकी चाल उसका ही समय समय कितना है पांच तो चोदर पंजे कितना होता है सकता इसका मतलब हम कह सकते हैं बाराणसी से लगनाओं के बीच की दूरी कितनी होगी साथ सो किलो मिटर चलते हैं अगले कोश्चन पर अगला कोश्चन कहता है क्रमसा 210 मीटर और 1500 मीटर लंबी रेल गाड़िया A और B समानतर बैटरी पर A की दिसा में चल रही है तो तो दोनों की दिसा कौन सी है A की दिसा है तो आप मुझे बताइए यहां कितनी है 210 मीटर और दूसरी की लंबाई कितनी है 150 मीटर और दोनों A की दिसा में चल रही है तो अब पहली की चाल कितनी है 110 किलो मीटर दूसरी की चाल कितनी है 128 किलो मीटर तो आप हो कहता है ये train कौन सी थी ये train A थी और ये train है कौन सी B है अब तेज़ चलने वाली train तेज़ चलने वाली train धीमी चलने वाली train को पार करेगी तो तेज़ चलने वाली ये है तो आप कह सकते हैं ध्यान दिजे कहिना तो तेज़ चलने वाली train जो है और दोस्तो दस यह है, तो टोटल दूरी कितनी होगी, यह 360 मीटर, अब बदाए यह चाल है, तो चाल दोनों के अंदर है, तो यहां क्या बनेगी, सापेक चाल, और सापेक चाल सेम डारेक्शन मोहती तो घट जाती है, तो घटाएंगे तो आप कहेंगे 18 बचेगी, अब 18 किल आप कहेंगे, पास सत्य पैटिस और पास जोनी दस, तो 72 सेकिंड में ट्रेन बी जो है, एक और कर लेगी, अब वो कहता है, मंबोई से गोआ जा रही है, एक रेलगाडी ने, पहले, तो मंबोई से गोआ जा रही है, पहले 420 किलोमेटर, पहले 420 किलोमेटर, कि जो दूरी तेह करी है, वो कितनी चाल से तेह करी है, 30 किलोमेटर प्रती घंटा से, आग कहता है, सेज दूरी, सेज दूरी कितनी, 105 किलोमेटर, पर उसकी चाल गया है, 65 किलोमेटर प्रती घंटा से, तो वो ये पूछता है, पूरे रास्ते की उसस चाल कितनी रही, मंबोई से गोआ प पूल समय आता है तो दूरी तो आपके पास है 420 प्लास 155 में मत इसको चलने की चाल गया थी एक घंटे में 60 तब 60 से भाग करेंगे तो कितने घंटे आजाएगा तो आपके इसकी देगेगा इसको इस से भाग करेंगे तो तीन घंटे आजाएगा तो टोटल दूरी है टोटल टाइम आपके पास है तब जोड़िए यहां 5 आएगा और यहां कितना आएगा 11 आएगा और यहां कितना आएगा 6 आएगा अब बटे 10 आजाएगा दस से भाग करेंगे तो 61.5 पूरे रास्ते की उससा चाल रही और यही आपसे पूछता है तो आ रही है आप उसने का 36 सेगेंड में तेज टेन धीमी टेन से आग निकल जाती है तो आब बताएगे टेन एक तो तेज टेन धी जिसकी चाल गया है 46 किलोमेटर पर दिहंटा एक टेन है धीमी और जिसकी चाल गया है 36 किलोमेटर पर दिहंटा और समान लंबाई की जितनी ट्रेन की देखे गार, चाल सेम डारेक्शन है, तो सेम डारेक्शन में बनती है साप एक चाल, तो आप बताए ये साप एक चाल जो होती है, सेम डारेक्शन में घट जाती है, तो घटाएंगे तो कितनी आएगी? 10 km प्रिटी घंट आएगी और इसका देखेंगा रेश्यू 18 अट छोटे का कितना होता है मीटर पर सेगंड का 5 होता है तो यहां 9 आएगा रियां क्या आएगा 5 25 वटे 9 मीटर पर सेगंड तो यह कौन सी चाल है सापेट चाल अब बदैये दूरी निकाल नहीं है तो दूरी क्या होती है जिसकी चाल उसका ही समय होता है तो चाल कितनी है 25 वटे 9 और समय कितना है 36 सेगंड तो 9.36 होता है आप कहिंगे टोटल दूरी कितनी होगी 2 मीटर होगज आप बताए ये 100 मीटर तो टोटल दूरी है मगर दो ट्रेन है तो ये दोनों ट्रेनों की लंबाई समान है तो जितनी ही होगी तो ये 50 मीटर ये भी कितनी 50 मीटर तो आप से पूछता है पिड़ते एक ट्रेन की लंबाई कितनी है जबकि ये दोनों A की दिशा में चल रही है तो अब बताएगे ट्रेन कौन सी है ट्रेन A है और एक ट्रेन कौन सी है ट्रेन B है ट्रेन A की चाल गया तरह रही है 80 km पिड़ती घंटा तो ये दोनों सेम डारेक्शन चलतों एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेती है 32 सेकंड का समय लेती है लेकिन जब ये विपरी दिशा में होती है कौन सी ट्रेन ट्रेन A और ट्रेन B दोनों विपरी दिशा में होती है एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेती है 36 सेकंड का समय लेती है अब उसने क्या गाहा है आगे देखेगा ट्रेन B की लंबाई कितनी है 600 मीटर है यहां भी कितने मीटर होगी 600 मीटर है तो ट्रेन A की लंबाई याद करिए मीटर में तो अब एक बावत आईए अब मैं आपसे गहूं देखेगा अब एक छोड़ा सा यहां पर देखेगा इसकी लंबाई आपको दे रखी है और यहां भी दे रखी है कुछ नहीं करना है पस एक दम देखें दोनों की चाल मान लिजेगा तो यहां क्लिकें प्रेन A सेम डारेक्स में प्रेन B और बरावर दूरी चली गई तो दूरी आपके है या यह नहीं है तो मैं आपने दूरी कितनी है आपके पास एक चाल तो यह चाल मान लिजेगा इसकी कितनी हो जाएगी X km पर दी घंटा तो आप कहींगे 81 81 91S ke X आप बदागी कितने second चली गई है 72 second चली गई है 72 second में बदागी है काइम है km पर दी घंटा 72 second चली गी तभी तो पार होई train तो 72 second चला दीजएगा यह क्या जाएगी? दूर ही यह जाएगी ट्रेन को पार करने में कितनी दूरी चलेगे इसी बिरकार से यहां करना है तो इसकी चाल तो फिक्स है 81, 81-1 प्लस के विप्रीद दिसा है तो यहां भी क्या है किलोमेटर पटी घंटा और कितने सेगिंड चले 36 सेगिंड तो 36 सेगिंड की दूरी निकाल लीजेगा और यहां भी क्या जाएगी दूरी आजाएगी आप जानते हैं दूरी दोनों जोगे क्या है बरावर है क्यों क्योंकि ट्रेन चैन्ट विप्रीद दिसा हो या समान दिसा हो तो दोनों को जोड़ के तो चलेगी तो चाहिए आप ऐसे जोड़ो चाहिए ऐसे जोड़ो दोनों की जोड़ के दूरी तो बरावर आएगे नहीं आएगे इसका मतला यह वाली दूरी इस दूरी के क्या होगी बरावर हो जाएगी तो बस कुछ ने करना 81 माइनस के X अब गुणा क्या था कि किलोमेटर प्रती घंटा था और समय काय में 32 सेकिंड है और बरावर यहां भी गयाएगा 81 प्लस X यह भी काय में है किलोमेटर प्रती घंटे में है मर कितने समयगी 36 सेकिंड के तो कनवर्ट गरने की जोड़ नहीं क्योंकि बरावर में तो आप करेंगे 262 होगा माइनस के 2X होगा और बरावर हैं कितना हैगा 81 प्लस X हो जाएगा इसको इधर लाएंगे यहां कितना हैगा 3 आएगा 28 हो जाएगा बरावर हैं कितना हैगा 3X हो जाएगा इससे इसको भाग करेंगे तो आप कहेंगे कितना हैगा इसकी एक्स दमान कितना आएगा तो यहां पर वेल्यू आएगी कितनी एधर जुड रहा है तो जब यहां गुणा करेंगे तो यहां भी 81 अब आपसे चाल पूछी होती तो चाल बताते मगर आपसे पूछे ट्रेंड किसकी लंबाई है एक इलंबाई पूछे तो दूरी निकाली आसानी हो जाएगी दूरी देगे दूरी से आसान निकालेंगे तो दूरी कोई से निकाली तो दूरी बरावर क्या दे रखा था इक्यासी माइनस के x x क मांद कितना है 27 है और यहां क्या था पांच बेट थार है कियो sûr कि किलो मीटर मफट था था तो 12 12 15 ३ बाहत्र है एक हासी मीटर एक असी मेटर दूरी है जिसमें दोनों ट्रेन के लंबाई है दिहान रखना एक नहीं है एक की कितनी देर रखी आपको 600 मेटर तो 600 इसमें से घटा दीजेगा दूसरी की आजाएगी नहीं जाएगी जब 600 घटाएंगे तो आप कहेंगे 480 है जाएगा बड़ा अच्छा सवा के की ओर चलती है तो आप बदाएगे के की ओर कितनी चाल से चलती है बिंदू H है और किस की ओर जाती है के की ओर जाती है क्या बज़े जाती है 630 पर जाती है और कितनी चाल से जाती है 90 किलोमेटर पिटी घंटे की चाल से जाती है अब उसने कहा अन्य देल गाड़ी यह और कितनी चाल से जाती है 12 क से किस की तरफ के लिए एज की तरफ के लिए यह इधर की तर parties तो वो कहता है दोनों रिलगाडियां बिंदु जी पर अब इमनल टोCl कहा जाता है तशाधर गयारा वजे मिलती है by साड़े 11 वजे मिल जाती है तो आप से पूछा है इन दोनों की बीच की दूरी और इन दोनों बीच दूरी का अनुपात पूछा है बड़ा अच्छा सवाल है असानी से कर सकते हैं इस तरह का सवाल आप पीछे एक बार कट चुके हैं तो बताईएगा मैं आप से कहूं देख कितने गंटे चला चार数 अभी 5 गंटे में जाता है नव तो पांच गंटे की दूरी चला है 3 एडर कितना है 1ुतम जाता है 2 यह कितने 10 चला है चार गंटे सबसे कि तो यह कितने一點 यह इसल दूरी नरहीं काश्म मिल जाएंग नहीं जाने अब मैं आपक्का आप को तर 6 साले दोनों की दूरी बीच की दूरी का अनुपार चलते हैं नेच कोशन पर बढ़ते हैं नेच कोशन के कहता है बैंगलोरू से चिन्ने के वीच चलने वाली दो ट्रेन अपने अपने स्थान से एक ही समय पर चलना सुरू करती हैं और क्रम सा 80 किलोमेटर पर दिहंटा और पिच्य यहां से और चैन्ने के लिए दोनों दिखेंग एक दूरी बड़ावर नहीं है, समय बड़ावर है जिसकी चाल जादा होगी वो तूरी जादा चल पाएगई अब एक बार बता हो इसकी चाल कितनी है, पहले की चाल है 80, किलोमेटर पर 30 गंटा, और इसकी चाल है 95 किलोमेटर पर 30 गंटा, तो यह मिलने एक गंटे में, टी गंटे में, तो टी गंटे में एक गंटे में अस्ती जाता है, तो टी गंटे में कितने क्योंगे, 80 टी अर यह पिचान में टी, तो इ कि आप 10 से पंद़ेगे किदम से दोनों का निकाल लुह निये हैं तो तूटि पर दोनों को चॉरबना समय प्कूण चॉर आपका 17, तो आपका कितना आएगा, 175 क्या जाएगी इनकी, चाला जाएगी, किलोमेटर पर दिगंटे, मर क्या गंटे चलेंगे, 12 गंटे, तो 12 गंटे की दूरी निकाल दीजेगा, तो आप कहेंगे 12 देखे, 12 पंजे साथ, तो अच्छा आएगा, अब 12 छंग देखे, 12 सत्ते कितना और 84, और 84 और 6 जोड़ेंगे, तो आप जानते 90 जाएगा, और 91 जाएगा, इसका मतलब बीच की दूरी कितनी है, 200 किलोमेटर है, या आप ऐसे निकाल सकते है, ये कितने गंटे जलता है, 12 गंटे, तो 12 गंटे की दूरी निकाल दो, 12 गंटे कितना होता है, 96, तो 960 आप 108 में हम कितना जोड़ें, 6, तो आप कहेंगे, जब 6 जोड़ेंगे, तो कितना है, 114, ये इतनी दूरी चल चुका है, इतना ही आप इधर से निकाल लिजेगा, और दोनों को जोड़ेंगे, तो कितना है, 200 किलोमेटर ही आएगा, ये ये आप का अंसर हो जाएगा, तो आपकी वीडियो का ये last question था, next वीडियो में, next question के साथ मिलते हैं,